काश्तकार भाई उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं कपास के ऊपर, cotton के ऊपर। वो काश्तकार हज़रात जो कि अगेती काश्त कर रहे हैं cotton की, कोई दरमियानी काश्त कर रहे हैं या फिर पछेती काश्त कर रहे हैं, तो उन्होंने जो cotton के जो पौधे हैं, जो सीड हैं, उनका जो एक एकड़ में पौधे से पौधे का फासला कितना रखना है और खेली का फासला कितना रखना है। दूसरे नंबर पर जो है उन्होंने एक एकड़ में कितने पौधों को, यानी कि मैक्सिमम जो पौधे हैं वो होने चाहिए। यानी कि अगर वो वो काश्तकार हज़रात जो देख सकते हैं आप, अगर वो काश्तकार हज़रात जो हैं वो आ, आ, March में काश्त कर रहे थे तो उनकी पौधों की फ़ी एकड़ जो है वो मकदार कितनी होनी चाहिए, और अगर वो काश्तकार हज़रात जो कि Aprial में काश्त करना चाहते हैं उनके लिए पौधों की तादाद फ़ी एकड़ कितनी होनी चाहिए, और जो काश्तकार हज़रात जो हैं, जो हमारे काश्तकार हज़रात गंदम की कटाई के बाद जो है वो कपास को काश्त करना चाहते हैं तो वो किस लिहाज से और कितनी तादाद में जो है वो सीड जो है वो लेकर जो है वो पौधों को पूरा करेंगे, फिर उनके साथ उनकी वो अच्छी जो है पैदावार हासिल होगी। तो आइए चलते हैं इस पूरे प्रोसेस को हम तफसील से समझते हैं और देखते हैं कि अगेती, पछेती और दरमियानी काश्त के जो काश्तकार हज़रात हैं वो एक एकड़ में किस तरह से पौधों का फासला, खेलियों का फासला और जो फ़ी एकड़ पौधों की तादाद है वो किस तरह से उनको जो है
कपास के काश्तकार हज़रात के लिए ज़रूरी है कि वो अच्छी किस्म का जो बीज है वो पटड़ियों पर काश्त करने के लिए छः से आठ किलोग्राम जो है बोर उतरा वो फ़ी एकड़ इस्तेमाल करें। अब देखते हैं कि अगर आप अगेती काश्त कर रहे हैं, यानी अगर आप March में काश्त कर रहे हैं तो आपको जो खेलियों के ऊपर जो है वो पौधों का फासला कितना रखना चाहिए। याद रखिए, अगर आपने March में काश्त की है यानी अगेती काश्त करना चाहते हैं तो आपके पौधों से पौधों का फासला पंद्रह से अठारह इंच होना चाहिए और खेलियों से खेलियों का फासला दो फुट छः इंच होना चाहिए और फ़ी एकड़ पौधों की तादाद जो है वो बारह हज़ार से वो चौदह हज़ार फ़ी एकड़ होनी चाहिए। काश्तकार भाइयों, दूसरी आते हैं दरमियानी काश्त जो Aprial में आने वाली है। Aprial में आपने ऐसे करना है कि आपकी अच्छी किस्म का जो बीज है वो आपका पौधों से पौधों का फासला बारह से पंद्रह इंच होना चाहिए, खेलियों से खेलियों का फासला है दो फुट छः इंच होना चाहिए और फ़ी एकड़ पौधों की तादाद जो है चौदह हज़ार से अठारह हज़ार तक होनी चाहिए। अगर आप गंदम की कटाई के बाद जो है वो काश्त करना चाहते हैं तो पछेती काश्त जिसे कहते हैं, ये यकम ता पंद्रह मई तक आप इसे काश्त कर सकते हैं। इसमें पौधों से पौधों का फासला जो है वो नौ से बारह इंच होना चाहिए और खेलियों से खेलियों का फासला जो है वो दो फुट छः इंच होना चाहिए। और फ़ी एकड़ पौधों की तादाद जो पछेती काश्त के लिए है वो अठारह हज़ार से तेईस हज़ार जो है पौधे हैं फ़ी एकड़ होनी चाहिए। काश्तकार भाइयों, आप जो है आपको मालूम होना चाहिए कि अब जो है बीमारियों से पाक, बीमारियों के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़त रखने वाले अच्छी किस्म के बीज जो हैं वो इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं। बीजों के मुतल्लिक़ हम एक अलग वीडियो बनाएंगे कि कौन सा बीज जो है आप इस्तेमाल करें तो अच्छी पैदावार आएगी। पैदावार के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि आपकी जर्मिनेशन जो है वो पूरी होनी चाहिए। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।